Everybody, now today we are going to learn about the photoelectric effect. देखिए Photoelectric effect ये जो पॉइंट है, ये जो लेसन है, ये उन सभी साइंस के स्टूडेंट के लिए बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि Physics से अपनी पढ़ाई करते हैं। ये एलेवेंथ, ट्वेल्थ या फिर आगे की जो आपकी ग्रेजुएशन की पढ़ाई होगी उसमें भी एक एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर रहता है Photoelectric effect. सो ये उन सभी बच्चों के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट रहेगा जो कि अपनी पढ़ाई Physics में से कंप्लीट करना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Photoelectric effect के बारे में हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले हमें ये जानना बड़ा ही महत्वपूर्ण रहेगा कि इसकी हिस्ट्री क्या है, कौन-कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसके बारे में पढ़ाई की है और उन्होंने किस तरह से पढ़ाई की और उनके रिजल्ट्स क्या थे उनकी पढ़ाई के। तो इसलिए हमें इसकी Photoelectric effect के बारे में जानने से पहले इसकी हिस्ट्री जानना ब-, बड़ा ही इम्पोर्टेंट रहेगा। सो फर्स्टली आप देख सकते हैं यहाँ पर एक साइंटिस्ट हैं हेनरिच हर्ट्ज, जिनका नाम है हर्ट्ज। इन्होंने 1887 में अपनी पढ़ाई, अपना ये जो रिजल्ट था Photoelectric effect के बारे में, तो उन्होंने सबसे पहले इसके बारे में रिसर्च किया था। और उन्होंने अपनी रिसर्च में क्या देखा, देखिए उन्होंने अपने रिसर्च में ये देखा था कि when a metal surface comes in contact with light then electron escapes from metal surface. So ये रिजल्ट था उनकी पढ़ाई का। इसका मतलब ये है कि जब भी कोई लाइट, फिर चाहे वो किसी भी कलर की हो, किसी भी फ्रीक्वेंसी की हो, कोई भी intensity की हो, अगर कोई लाइट हम किसी मेटल पे डालते हैं तो उस मेटल में से इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं, electron escapes from the metal. So उसमें से, उस मेटल में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं। ये रिसर्च था, ये पढ़ाई थी किसकी, हेनरिच हर्ट्ज साहब की। उसके बाद आए हॉलवॉट्स एंड लेनार्ड। उन दोनों ने भी इसके बारे में अपनी अपनी राय दी। उन्होंने क्या देखा, उन्होंने थोड़ी सी एडवांस, एडवांस पढ़ाई की इसके बारे में, थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज इन्होंने दिया। उनका कहना था कि अगर particular light, okay, particular light यानी कि अगर यूवी रेडिएशंस, अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस हम अगर किसी मेटल प्लेट पे डालें, ओके, अगर मेटल प्लेट पे हम कोई यूवी रेडिएशंस डालें तो उसमें से, और अगर इसमें उसमें हम दो इलेक्ट्रोड्स डालें, ओके, अगर हम उसमें दो इलेक्ट्रोड्स डालते हैं तो उसमें से क्या होता है, करंट फ्लो होना शुरू हो जाता है। तो ये पढ़ाई थी फ्लोज इन द सर्किट। ये देखिए current flows in the circuit. तो ये, ये जो रिजल्ट था, ये जो ऑब्जर्वेशन था, वो था हॉलवॉट्स एंड लेनार्ड जी का। सो उसके बाद देखिए उसके बाद यहाँ पर एक और उन्होंने कहा था, क्या कहा है उन्होंने कि यूवी रेडिएशंस जैसे ही स्टॉप हो जाएंगे, जो रेडिएशंस हम मेटल प्लेट पे डाल रहे हैं उसके वो जो यूवी रेडिएशंस है, अगर as soon as we stop this radiations, वो जो करंट फ्लो हो रहा है वो क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। सो, उसके बाद हॉलवर्ट्स थे, उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया कि no electrons were emitted at all, no electrons were emitted at all when the frequency of the incident light was smaller than a certain minimum value. This value is called as threshold frequency. So threshold frequency जो है एक बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल निभाती है किसमें, Photoelectric effect में। क्योंकि देखिए threshold frequency हम किसे कहते हैं ये आपको जानना बहुत ही आवश्यक होगा। threshold frequency वो फ्रीक्वेंसी होती है जिसके ऊपर, जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन जो है मेटल से बाहर आता है। ओके, सो ये threshold frequency बड़ा ही महत्वपूर्ण रोल Photoelectric effect में निभाती है। सो यहाँ पर बताया है उन्होंने कि नो इलेक्ट्रॉन्स वेयर इमिटेड, अगर इलेक्ट्रॉन्स बाहर नहीं आएंगे, पर कब नहीं आएंगे, frequency of the incident light was smaller than a certain minimum value. अगर एक पर्टिकुलर वैल्यू से यानी कि threshold frequency से इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आएंगे, कब नहीं आएंगे, अगर हमारी फ्रीक्वेंसी, अगर हमारी फ्रीक्वेंसी एक सर्टन मिनिमम वैल्यू से कम होगी तब ये इलेक्ट्रॉन्स जो है बाहर नहीं आएंगे। तो इसलिए ये threshold frequency important रहती है। और इसके बारे में किसने स्टडी की है, हॉलवर्ट्स ने। उसके बाद देखिए यहाँ पर हम देखेंगे सेटअप कैसा है Photoelectric effect का। तो ये सेटअप भी बड़ा ही इम्पॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर लाइट हमने फॉल की है, दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर यूज़ किए हैं, एक निगेटिव प्लेट है और एक पॉजिटिव प्लेट है। यहाँ पर एक ट्यूब यहाँ पर यूज़ किए, इसको नाम दिया है इवैक्यूएटेड क्वार्ट्ज ट्यूब। ये लाइट जो है ये निगेटिव आप देख सकते हैं, निगेटिव प्लेट पे ये लाइट फॉल हो रही है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे। देखिए ये इलेक्ट्रॉन्स जो है निगेटिव से पॉजिटिव की ओर बढ़ रहे हैं, आप देख सकते हैं निगेटिव प्लेट से पॉजिटिव प्लेट की तरफ ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ट्रैवलिंग कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये लाइट जो है ये किस पर, किस पर इमिट हुई है, निगेटिव प्लेट पे। और जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से निगेटिव से पॉजिटिव की ओर जाएंगे उसी समय क्या होगा, ये जो सर्किट है इस सर्किट में से करंट बहना शुरू हो जाएगा। ओके, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने वोल्ट मीटर का यूज़ किया है, यहाँ पर एमीटर है। तो इसमें से, इस सर्किट में से जो भी करंट फ्लो हो जाएगा उस करंट के लिए हमें यहाँ पर एमीटर और वोल्ट मीटर की ज़रूरत पड़ेगी। सो, इसलिए ये सेटअप में ये जो सारी बातें हैं ये इम्पोर्टेंट रहती है। ये लाइट जो है वो यहाँ पर पर्टिकुलरली दिया नहीं नहीं है कि कौन सी लाइट हमें यूज़ करनी है, पर ऑब्वियसली उस लाइट की जो threshold frequency है वो हमें पता होना बहुत ज़रूरी रहता है। ओके, सो आइए उसके बाद हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर बढ़ते हैं। इस स्लाइड में वो सारी बातें मैंने बताई है जो कि मैंने आपको उसी वीडियो I mean उस डायग्राम में बताई है। डायग्राम में अभी तक हमने जो जो डिस्कस किया वो सारी बातें यहाँ पर दी हुई है। यहाँ पर ये जो है एक फोटोसेंसिटिव प्लेट हमने ली है सी, उसके बारे में बताया है। उसके बाद अनदर एक प्लेट ली है ए, उसके बारे में बताया है। जिस प्लेट से देखिए यहाँ पर बताया है the electron are emitted by plate C. So जिस प्लेट से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं उसे सी नाम दिया है और जिससे इलेक्ट्रॉन कलेक्ट होते हैं उसे ए नाम दिया है। अब इस सी और ए का मतलब क्या है, तो सी का मतलब है कैथोड। ओके, सी का मतलब क्या है कैथोड और ए का मतलब है एनोड। कैथोड यानी कि निगेटिव चार्ज्ड, ए यानी कि पॉजिटिव चार्ज्ड। सो जो प्लेट इलेक्ट्रॉन्स कलेक्ट करती है उसे हम एनोड कहते हैं, जो प्लेट इलेक्ट्रॉन इमिट करती है उसे हम कैथोड कहते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर यह है कि ये जो दो प्लेट्स है उनके बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हमें मेंटेन करना पड़ेगा। और उसके बाद जो है जब ये सर्किट कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद यहाँ इसमें से करंट जो है वो फ्लो होना शुरू हो जाएगा। सो ये बातें हमने उसी डायग्राम में देखी है और सिर्फ वो बातें मैंने यहाँ पर लिखी है। जो भी करंट होगा वो हम मेजर करेंगे किसके ज़रिए, माइक्रो एमीटर के ज़रिए। सो ये माइक्रो एमीटर हमने ऑलरेडी वो जो सर्किट है उसमें दिखाया गया है। सो आइए अब देखते हैं intensity का क्या इफेक्ट होता है Photoelectric effect पर। हमारी जो लाइट है उसकी जो intensity रहेगी उस intensity का हमारे Photoelectric effect पर या हमारा जो करंट हमें मिलने वाला है उस करंट पे हमें क्या असर मिलता है ये अब हम देखने वाले हैं। देखिए आप इस जो ये ग्राफ है इस ग्राफ को बड़े ही ध्यान से देखिए। ये ग्राफ जो दिख रहा है यहाँ पर एक, एक स्ट्रेट लाइन है जो ओरिजिन से पास हो रही है। सो, यहाँ पर एक्स एक्सिस पे हमने लिया है intensity ऑफ लाइट और वाई एक्सिस पे हमने लिया है Photoelectric current. सो अगर इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो collector A is maintained positive with respect to emitter C.
ओके, सो ये जो कंडीशन है ये कंडीशन इंपॉर्टेंट रहेगी, ये कंडीशन हमें यहाँ पर अप्लाई करनी पड़ेगी। And the frequency of incident radiations and potential keeping constant. So ये जो दो कंडीशंस हैं यहाँ पर जो बताई है, अगर एक कंडीशंस हम अप्लाई करेंगे हमारे सर्किट के ऊपर तो हमें इस तरह का ग्राफ मिल जाएगा। तो देखिए ये ग्राफ हमें क्या बताता है, ये ग्राफ हमें बताता है कि जैसे जैसे हमारी intensity बढ़ती है वैसे वैसे ये जो करंट की वैल्यू है वो भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। ओके, सो ये लीनियरली, लीनियर ग्राफ हमें इस तरह से मिलता है। So the intensity of light, यहाँ पर मैंने यहाँ पर सब कुछ लिखा है आपके लिए। The intensity of light is varied and the resulting photoelectric current is measured. क्या किया है इसके लिए, जो intensity रहेगी लाइट की हमें उसे चेंज करना है। सो, अगर हम intensity को चेंज करेंगे तो हमें क्या होगा, photoelectric current मिल जाएगा। So it is found that, क्या मिला हमें देखिए, the photoelectric current increases linearly with intensity of incident line. So ये लीनियरली ये जो शब्द है, ये जो वर्ड है, ये इम्पोर्टेंट रहेगा। लीनियरली का मतलब है, ये देखिए इस तरह का हमारा, ये हमारा क्या था, ग्राफ था। तो ये ग्राफ हमारा लीनियरली बढ़ रहा है, लीनियरली बढ़ रहा है, इसलिए हमने यहाँ पर कहा है कि photoelectric current जो होता है वो लीनियरली बढ़ता जाता है। The number of photoelectrons emitted per second is directly proportional to the intensity of incident radiation. So ये आखिरी जो पॉइंट है यहाँ पर दिया गया है, ये आखिरी पॉइंट भी बताता है कि जो photoelectrons इमिट हो रहे हैं वहाँ से, उस मेटल प्लेट से, वो क्या रहेंगे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेंगे किसके लिए, intensity के लिए। यानी कि अगर intensity बढ़ती है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते हैं। ओके, intensity बढ़ती है, देखिए ये कैसे है, अगर intensity बढ़ रही है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे तो करंट भी आपका क्या होगा, बढ़ता जाएगा। तो ये, ये जो, ये जो रिलेशन है ये हमें इससे पता चलता है। सो फ्रेंड्स ये सब कुछ था किसके बारे में, photoelectric effect के बारे में। अगर Physics के, Physics से रिलेटेड अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एक लाइक कीजिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता हो तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए, करना मत भूलिए। और अगर Physics में आप मास्टर बनना चाहते हैं और भी ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को कंटिन्यूसली देखते रहिए। Thank you, thank you very much.